Hello dear students, very welcome back in Desi Kaksha। और आप लोग कैसे हैं? I hope आप लोग स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे, है ना बच्चा पार्टी? तो यार आज हम लोग पहुंच गए हैं Episode नंबर, Episode नंबर 3 पे। ओके, तो जो बच्चे Episode नंबर 1 और Episode नंबर 2 नहीं देखे हैं वो उसको कंप्लीट कर लें, जिससे कि आपको आज तक चाल, दूरी और समय में जो भी क्वेश्चन आज तक पूछा गया है 1986 से लेकर 2022 तक, वो सारे के सारे आंसर्स आपको मिल जाएं। ओके बच्चा पार्टी, तो ऐसा है कि अब की बार मैंने संडे को एक टेस्ट भी रखा है। ओके, तो मॉर्निंग में वो पेपर मैं आपको एक लिंक बना करके अपलोड कर दूंगा और वो पेपर आप जहां कहीं भी रहिएगा डियर स्टूडेंट, आप उस पेपर को ज़रूर से ज़रूर अटेम्प्ट करिएगा। उस पेपर में क्या दिया गया है, उस पेपर में आपको मैं अभी बता दूं कि उसमें रीजनिंग के आपको 40 क्वेश्चन दिए जाएंगे, मैथमेटिक्स के आपको 20 क्वेश्चन दिए जाएंगे और हिंदी लैंग्वेज के आपको 20 क्वेश्चन दिए जाएंगे। ओके डियर, तो इस तरह से आपका 80 क्वेश्चंस का एक पेपर होगा, जिसमें ये जो मैथ रहेगी डियर, ये पूरी की पूरी मैथ आपकी केवल चाल, दूरी और समय से रहेगी, बाकी रीजनिंग जैसे आती है वैसे ही रहेगी और आपका हिंदी जैसे रहता है वैसे ही आपको दिया जाएगा। ओके, तो चलो ठीक है, अब हम लोग बहुत ज़्यादा बातें ना करते हुए अब हम लोग क्या करते हैं, Episode नंबर 3 के क्वेश्चंस को स्टार्ट करते हैं। ओके डियर, तो ठीक है बच्चा पार्टी, आपका Episode नंबर 3 में बहुत बहुत स्वागत है। Episode नंबर 3 का सबसे पहला क्वेश्चन 2017 से लिया गया है, 2017 से लिया गया है। देखिए बच्चा पार्टी कि ये क्वेश्चन आपसे क्या कहलवाता है। देखिए, एक रेलगाड़ी 75 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से दौड़ रही है, 350 किलोमीटर की दूरी तय करने में उसे कितना घंटे लगेगा? ओहो, it is a so simple question. भाई वही बात है कि समय बराबर क्या होता है, समय बराबर होता है दूरी बटे चाल। तो अब हम बार-बार उस बात को लिखेंगे नहीं, सीधे हम लोग लिखेंगे दूरी और बटे 75 यानी कि चाल। देखिए कितने से कटेगा, 5 से काटिए, पाँच सते पैंतीस और उसके बाद काटिए इसको तो ये हो जाएगा 15, तो ये हो जाएगा सेवेंटी अपान फिफ्टीन। इसको 5 से फिर काट दीजिए, यहाँ पे आ जाएगा 14, यहाँ पे 5 से काटिएगा तो ये हो जाएगा 3, यानी चौदह बटे तीन, यानी 3 से आप 14 में भाग लगाएंगे my dear तो तीन चौके बारह यहाँ पे आ जाएगा दो, यानी चार सही दो बटा तीन घंटा। यानी कि अगर दो बटा तीन घंटे को आप मिनट में बदलना चाहें तो साठ से गुणा कर देंगे तो तीन से बीस बार, तो यहाँ पे हो जाएगा चालीस, यानी कि चार घंटे चार घंटे चालीस मिनट, चार घंटे चालीस मिनट। ओके, तो ये रहा ये रहा आपका, ये रहा आपका चौथा और वो भी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। तो फोर्थ नंबर ऑप्शन बिल्कुल आपका करेक्ट है डियर, फोर्थ नंबर ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। ओके, चलिए लेते हैं आज का क्वेश्चन नंबर दो। क्वेश्चन नंबर दो आज का बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है डियर। ये देखो, एक निश्चित दूरी की यात्रा, अब ये क्वेश्चन भी 2017 का है, 2017 से ये भी क्वेश्चन लिया गया है। एक निश्चित दूरी की यात्रा का एक बटे तीन भाग 25 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से, एक बटा चार भाग 30 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से तथा शेष 50 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से तय किया जाता है। संपूर्ण यात्रा की औसत चाल क्या होगी? तो भाई ये बताओ, ऐसे क्वेश्चन को कैसे किया जाता है? तो इसमें क्या किया गया है, इसमें आपसे पूछा गया है डियर औसत, इसमें आपसे पूछा गया है औसत चाल। तो भाई औसत चाल बराबर क्या होती है बोलो बच्चा पार्टी? औसत चाल बराबर होती है कुल चली गई दूरी, कुल चली, कुल चली गई दूरी बटे कुल समय। तो कुल चली गई दूरी बटे कुल समय। तो अभी आपको तो कोई दूरी दी नहीं गई है, तो आप एक काम ये करिए कि मान लीजिए ये क्या है कि मान लो कि ये यहाँ से यहाँ तक जाता है, ठीक है, मान लो ये स्थान ए है, ए से ये बी तक जाता है और इसकी पूरी दूरी आप x मान लो बच्चा पार्टी, क्या मान लो, x मान लो। तो एक बटे तीन भाग वो पच्चीस किलोमीटर, एक बटा तीन का मतलब x का एक बटा तीन भाग वो पच्चीस किलोमीटर के हिसाब से जाता है, और उसका एक बटा चार भाग यानी x बटे चार भाग ये, ये तो x बटा तीन भाग ये जाता है पच्चीस के हिसाब से, x बटा चार भाग ये जाता है तीस के हिसाब से बच्चा पार्टी, और, और शेष दूरी जो है वो कितने से जाता है, शेष दूरी वो जाता है पचास से। तो शेष क्या होगा ये बताओ, एक में से इसको आप घटा लीजिए, कितना, x बटा तीन प्लस x बटा चार, ये दोनों करके आप घटा लीजिए एक में से, एक का मतलब वही x में से, तो इन दोनों का एलसीएम कितना आ जाएगा, बारह आ जाएगा। तो यहाँ पे हो जाएगा चार तीन सात एक्स बटे बारह। अगर इसको x में से घटाइएगा तो ये आ जाएगा आपका सेवन एक्स अपान ट्वेल्व, और सेवन एक्स अपान ट्वेल्व ये कितने से जाता है, पचास किलोमीटर प्रति घंटे से जाता है। अब देखिए इस क्वेश्चन में अब आपको निकालना है कुल चली गई दूरी बटे कुल समय। तो कहीं ना कहीं से कुल चली गई दूरी कितना है, कुल चली गई दूरी एक्स है, और समय के लिए भाई समय बराबर दूरी बटे चाल, तो पहली जो दूरी थी एक्स बटा तीन थी, उसको कितने चाल से चला गया था, उसको 25 से, तो कुल चली गई दूरी बटे कुल समय, तो बटे कुल समय का मतलब यहाँ पे आप घा करिए, गुणा कर दीजिए 25 से, प्लस इसके बाद x बटे चार था, x बटे चार में कितने से गुणा करिएगा, कितने से देखिए 30 से, कितने से 30 से, प्लस यहाँ पे देखो सात एक्स बटे बारह है, तो यहाँ कर दो सात एक्स बटे बारह, और यहाँ पे गुणा किससे कर दीजिएगा, यहाँ पे गुणा पचास से कर दीजिए। अब बात समझ में आई आपको। अब इसको आप सॉल्व कर लीजिए फटाफट से। अब जब आप इसको सॉल्व करने चलेंगे my dear student, तब आपको पता है क्या करना पड़ेगा। सबसे पहले तो आप एक काम ये करिए कि इन सब का एलसीएम ले लीजिए, तो ये हो जाएगा x अपान का, ये हो जाएगा x अपान कितना पचहत्तर प्लस x अपान एक सौ बीस प्लस सेवन एक्स अपान, यहाँ पे सेवन एक्स है ना, ओ हो हो ब्रो ब्रो ब्रो, एक मिनट एक मिनट एक मिनट बच्चा पार्टी, यहाँ पे थोड़ा हम लोगों ने गलती कर दिया है। यहाँ पे आएगा आपका, जब आप माइनस करेंगे तो यहाँ पे बारह में से सात गए, यहाँ पे फाइव एक्स आएगा डियर, यहाँ पे कितना आएगा, यहाँ पे आपका फाइव एक्स आएगा, कितना आएगा फाइव एक्स। तो जब यहाँ पे डियर, यहाँ पे, यहाँ पे जब आपका फाइव एक्स रहेगा तो यहाँ पे आप फाइव एक्स लिख दीजिए, तो फाइव से ये कट जाएगा टेन टाइम, तो यहाँ भी एक सौ बीस आ जाएगा और यहाँ पे भी क्या हो जाएगा एक्स। तो अब यहाँ से आप नीचे एलसीएम ले लीजिए, तो नीचे क्या हो जाएगा, नीचे पूरे का जब आप एलसीएम लेंगे तो पचहत्तर और ये क्या कहते हैं 120, तो यहाँ पे 600 आ जाएगा इसका एलसीएम। और जैसे ही आपका 600 एलसीएम आता है डियर, 600 में जब आप 75 से भाग करेंगे, 600 में जब आप 75 से भाग करेंगे डियर तो कितना आता है, तब आपका आता है 8। कितना आता है 8, यानी कि यहाँ पे एट एक्स हो जाएगा, यहाँ पे, यहाँ पे पाँच एक्स हो जाएगा और यहाँ पे भी पाँच एक्स हो जाएगा। अब पूरा जोड़ लीजिए तो रुक जाइए, हम पेन बदल देते हैं और जिससे कि आपको चीज़ें दिखाई दे। तो यहाँ पे हो जाएगा आपका कितना डियर, एक्स अपान का आठ पाँच तेरह और तेरह पाँच अट्ठारह एक्स, कितना अट्ठारह एक्स, और ये जो छः सौ है डियर ये ऊपर चला जाएगा, ये ऊपर चला जाएगा, तो एक्स से एक्स चला जाएगा, तो यहाँ पे कुल मिला के आपका आ जाएगा कितना छः सौ बटे का अट्ठारह, तो छः से इसको काट दीजिए तो ये हो जाएगा सौ बटा तीन, और सौ बटा तीन बराबर जानते ही हो कितना आता है, तैंतीस सही एक बटा तीन आता है। ओके, तो इस तरीके से जो आपका सवाल है वो है आ जाएगा तैंतीस सही एक बटा तीन, तैंतीस सही एक बटा तीन। थोड़ा सा लेंदी क्वेश्चन था डियर स्टूडेंट, लेकिन आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिए, इसी तरीके से आप इस क्वेश्चन को आराम से सॉल्व कर लेंगे। ओके, अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे। देखिए, एक बस प्रातः नौ पैंतालीस से नौ पैंतालीस से अस्सी किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चली, वह अपने गंतव्य स्थान जो कि 300 किलोमीटर दूरी पर है कितने बजे पहुंचेगी? तो भाई सीधी सी बात है कि ये 300 है ना, 300 को सबसे पहले तुम क्या करो 80 से भाग कर दो तो कितना हो जाएगा, देखो पंद्रह बटे पंद्रह बटे चार, पंद्रह बटे चार, पंद्रह बटे चार का मतलब हो गया चार तिया बारह तीन पंद्रह, तो तीन बटे चार, तो तीन बटे चार घंटे का मतलब कितना हो गया, सबसे पहले तो इसको आप मिनट में बदल लो, चार एक के चार पंद्रह, पंद्रह तिया सॉरी पंद्रह तिया पैंतालीस, यानी कि कहीं ना कहीं से तीन घंटा पैंतालीस मिनट, कितना, तीन घंटा पैंतालीस मिनट। तो भैया ये नौ बज के पैंतालीस मिनट पे चली थी, तीन घंटा पैंतालीस मिनट इसमें और जोड़ दो तो पैंतालीस पैंतालीस कितना हो जाएगा नब्बे, नब्बे के जगह पे आप तीस लिखोगे, एक घंटा नौ तीन बारह, एक तेरह, तेरह का मतलब होता है कितना, तेरह का मतलब एक, यानी एक तीस, कितना आ जाएगा एक तीस, तो एक तीस आपका आंसर आ जाएगा। तो ये भी क्वेश्चन 2016 का पूछा हुआ क्वेश्चन है, तो मेरे ख्याल से ये क्वेश्चन भी आपको ज़बरदस्त आ गया होगा। ओके डियर, तो ऐसे यार फटाफट से करते चलो, कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, एक व्यक्ति 600 मीटर लंबा पुल 5 मिनट में पूरा पार कर लेता है, तो व्यक्ति की गति किलोमीटर प्रति घंटा में बताओ। ये क्वेश्चन ऐसे लग रहा है कि जैसे हो चुका है एक बार, 2014 का आया हुआ क्वेश्चन है। तो भाई पहली बात तो ये मीटर में है, तो इसको भी किसमें बदलोगे, किलोमीटर प्रति घंटा का, पहले तो मीटर पर सेकंड में ही बदल लो। तो 600 मीटर लंबा पुल है, 5 मिनट, 5 मिनट का मतलब क्या होता है, पाँच गुणे साठ, तो ये चला गया, ये चला गया, छः पाँच छः तीस, तीस दूना कितना आएगा, दो, दो मीटर पर सेकेंड। तो दो मीटर पर सेकेंड को किलोमीटर पर घंटा में बदलना है तो अट्ठारह बटे पाँच से गुणा कर दो ना यार, कितना हो जाएगा, अट्ठारह दूना छत्तीस, छत्तीस बटा पाँच, तो पाँच सते पैंतीस, एक पाँच दूना दस, तो सेवन पॉइंट टू आ जाएगा। कितना आ जाएगा, सेवन पॉइंट टू, यानी दो वाला ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके डियर, तो ऐसे ही क्वेश्चन यार लगाया जाता है, बहुत ही सिंपल होते हैं सारे क्वेश्चन। यहाँ पे देखिए, एक रेलगाड़ी जो चौवन, जो कि चौवन किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चल रही है, एक नब्बे मीटर प्लेटफॉर्म को कितने सेकंड में पार करेगी? तो भाई देखो, एक रेलगाड़ी है जो चौवन किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चल रही है और नब्बे मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को कितने समय में पार, तो भाई सीधी सी बात है यार, ये मीटर में दिया गया है और ये किलोमीटर, ये किलोमीटर प्रति घंटा में दिया गया। तो सबसे पहले क्या करो, चौवन किलोमीटर प्रति घंटा को तो मीटर पर सेकंड में बदल लो। किसमें, मीटर पर सेकंड में। अच्छा ये बताओ, कि मीटर पर सेकंड में बदलने के लिए क्या करते हैं, पाँच बटे अट्ठारह से गुणा ही तो करते हैं। तो चलो ठीक है कर दो। तो ये है चौवन, तो अब चौवन किलोमीटर प्रति घंटा है, इसको पाँच बटे अट्ठारह से गुणा करो तो अट्ठारह एक के अट्ठारह, अट्ठारह तिया चौवन, तो पाँच तिया पंद्रह, पाँच तिया पंद्रह, क्या पंद्रह मीटर पर सेकेंड। अब नब्बे मीटर का लंबा पुल है, नब्बे मीटर का लंबा पुल है, तो भाई सीधी सी बात है, समय बराबर क्या होता है, समय बराबर होता है आपका दूरी बटे दूरी बटे चाल होता है। तो दूरी बटा चाल अगर होता है तो दूरी कितना है नब्बे मीटर और चाल है पंद्रह, तो पंद्रह के पंद्रह, पंद्रह छक्का नब्बे, कितना आ जाएगा छः, छः सेकेंड आ जाएगा। कितना आ जाएगा छः सेकेंड आ जाएगा। तो ये है छः सेकेंड, कितना है छः सेकेंड, ठीक है। तो तीसरा वाला ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। ओके, तो इसी तरीके से क्वेश्चन को लगाते हैं डियर, बहुत ज़्यादा टेंशन लेने की नीड नहीं है। बस आप लोग क्या करिए, डेली ऐसे ही रेगुलर वीडियोज़ आप देखते रहिए, क्वेश्चन की प्रैक्टिस करते रहिए और अपने प्रीवियस ईयर के भी सारे के सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करते रहिए। चलिए आ जाइए अब अगला क्वेश्चन जो है ये देखिए, किसी यात्रा के आरंभ में एक कार, एक कार का मीटर इतने पे था, कितने पे, छः सौ अठहत्तर दशमलव तीन पे था किलोमीटर दर्शाता है, और यात्रा के अंत में वह नौ सौ, नौ सौ तेरह दशमलव पाँच किलोमीटर दर्शाता है। इस यात्रा में कार ने कितनी दूरी तय की, कार ने कितनी दूरी तय की? तो भैया दूरी के लिए क्या करोगे, जो लास्ट में कितना दिखा रहा है एक सौ तेरह दशमलव पाँच और स्टार्टिंग में कितना दिखा रहा है छः सौ अठहत्तर दशमलव तीन, दोनों को घटा लो, दोनों को घटा लो तो यहाँ पे आ जाएगा दो, तेरह में से आठ गया कितना आ जाएगा पाँच, और यहाँ पे दस बचा तो दस में से सात गया तीन, यहाँ पे बचा आपका आठ में से छः गया दो, यानी दो सौ पैंतीस, कितना दो सौ पैंतीस दशमलव दो, कितना दो सौ पैंतीस दशमलव दो किलोमीटर। तो देखो ये दो हज़ार पाँच का आया हुआ क्वेश्चन था, कितना लल्लू छाप क्वेश्चन, कितना प्यारा क्वेश्चन है ना। तो इस तरीके से क्वेश्चन आपके बहुत ही आसानी से हो जाएंगे। इसमें आपका चौथा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। ओके डियर, अब आ जाओ मेरे बच्चे इधर, क्या है चालीस किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चलती हुई एक रेलगाड़ी दो सही एक बटा दो घंटे में, यानी कितना ढाई घंटे में कितनी दूरी तय करेगा, कितनी दूरी तय करेगा। तो भाई देखो इधर देखो, दूरी निकालने के लिए क्या किया जाता है, दूरी निकालने के लिए क्या किया जाता है, दूरी बराबर होता है चाल गुणे समय, दूरी बराबर चाल गुणे समय। तो भाई चाल कितनी है चालीस किलोमीटर, समय कितना है ढाई घंटा। देखो दो सही एक बटा दो का कितना मतलब होता है, दो दूना चार एक, पाँच बटा दो, तो यहाँ पे पाँच बटा दो कर दो, तो दो एक के दो, दो बीस, तो बीस पंचे कितना हो जाएगा सौ किलोमीटर, कितना आ जाएगा सौ किलोमीटर आ जाएगा यार। अब इसमें कुछ करना ही नहीं है आपको, सौ किलोमीटर आ जाएगा आपका। तो चार नंबर का आपका क्वेश्चन बिल्कुल सही है।
एकदम सही है, चार नंबर वाला ऑप्शन बिल्कुल सही है आपका, सौ किलोमीटर की दूरी आ जाएगी। चलो, एक कार 150 किलोमीटर की दूरी छः घंटे में तय करती है, तो 600 किलोमीटर की दूरी कितने घंटे में तय करेगी? तो भाई कितना प्यारा क्वेश्चन है यार, इसमें करना क्या था ये बताओ। इसमें 150 किलोमीटर की दूरी अगर वो छः घंटे में तय करता है तो सबसे पहले ये देख लो कि उसकी चाल कितनी है। तो उसकी चाल कितनी है, चाल बराबर दूरी बटे समय, दूरी कितना है 150, समय छः घंटा, चलो भाग करो तीन से, तीन दूना छः, तीन पचे पंद्रह, दो से पच्चीस आ गया, तो इसकी चाल आ गई कितना 25 किलोमीटर प्रति घंटा। अब 600 किलोमीटर कितने में करेगा, तो भाई समय बराबर क्या होगा, टाइम बराबर Distance अपान Speed, तो Distance कितनी है 600 बटे Speed कितनी है, Speed कितनी है देखो 25 आई है ना, तो 25 पाँच से काटो, पाँच पंचे पच्चीस, और यहाँ पे 120 बारह पंचे साठ, फिर पाँच से काटो, पाँच दूना दस, पाँच चौके बीस, यानी कि 24 किलोमीटर, कितना चौबीस, चौबीस आएगा। कितने घंटे में तय करेगा ना, तो समय निकालना, तो समय बाद दूर तो कितना आएगा चौबीस घंटा, कितना आएगा बच्चा पार्टी चौबीस घंटा। तो मेरे ख्याल से आपने ये क्वेश्चन बिल्कुल एंजॉय किया होगा, बहुत ही प्यारे क्वेश्चन हैं। इन सारे क्वेश्चन को आप एक वन बाई वन करके करते रहिए, जिससे कि आपका सिलेक्शन पक्का हो। ओके बच्चा पार्टी, बिल्कुल आ जाओ। 80 किलोमीटर, अब ये देखो ये 2000 का क्वेश्चन है, सन 2000 का पूछा हुआ क्वेश्चन है। आपसे ये क्या कह रहा है कि 80 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चलती हुई एक, एक मोटर कार दिल्ली से पटना के बीच की दूरी 10 घंटे में, 10 घंटे में पूरी करती है। यदि मोटर कार मार्ग में 2 घंटे 30 मिनट रुकती है तो दिल्ली से पटना की दूरी ज्ञात कीजिए। अब देखो 10 घंटे में उसने क्या किया, पूरी दूरी उसने 10 घंटे में तय किया, लेकिन उसमें से उसने क्या किया, उसमें से उसने क्या किया कि 2 घंटा 30 मिनट उसने विश्राम किया, तो इसमें से 30 घटाओगे यहाँ पे कितना आएगा 30, और यहाँ पे 9 में से 2 गया साढ़े सात घंटा, क्या साढ़े सात घंटा <coughs> सॉरी, यानी कि सात सही एक बटा दो घंटा, यानी कि सात दूना चौदह एक पंद्रह बटे दो घंटा लगा उसे। अब देखो पंद्रह बटे दो घंटे में अगर 80 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल है तो कितना दूरी होगी, तो भाई दूरी बराबर क्या होता है बोलो, दूरी बराबर क्या होता है चाल गुणे समय। तो चाल कितना है, चाल है 80, समय कितना है पंद्रह बटा दो, तो दो एक नम दो, दो चौके चालीस, तो पंद्रह चौका कितना हो जाएगा? साठ, यानी छः सौ किलोमीटर। कितना आ जाएगा? छः सौ किलोमीटर। तो चार, फोर वाला डी वाला ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, डी वाला आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, है ना बच्चों पार्टी? ओके ओके ओके, आ जाओ क्वेश्चन नंबर एलेवन पे आ जाओ। अब आप क्वेश्चन नंबर इलेवन देखिए, एक रेलगाड़ी दिल्ली से, एक रेलगाड़ी दिल्ली से आठ बजे आगरा के लिए रवाना होती है, वह आगरा कितने बजे पहुंचेगी यदि आगरा और दिल्ली के बीच 200 किलोमीटर की दूरी हो तथा रेलगाड़ी की चाल 40 किलोमीटर प्रति घंटा हो? तो ये भी 2000 का ही क्वेश्चन है। तो भाई वो आठ बजे निकली थी, कितने बजे? आठ बजे निकली थी और 200 किलोमीटर की दूरी है, 200 किलोमीटर की दूरी है, 40 किलोमीटर प्रति घंटा रफ्तार है, तो भाई एक गया ये, एक एक चार पंचे, यानी पाँच घंटा तो लगेगा भाई। अब अगर आठ बजे चली थी तो आठ पाँच कितना होता है? तेरह। आठ में पाँच अगर जोड़िएगा तो कितना हो जाए? तेरह होता है। और तेरह का मतलब क्या? एक बजे, एक बजे दोपहर, एक बजे क्या? दोपहर। तो ये पहला वाला ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा यार, इसमें कुछ सोचने वाली बात ही नहीं है। कितना हो जाएगा? पहला वाला क्वेश्चन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके बच्चा पार्टी, तो मेरे ख्याल से डियर आपने इन सारे क्वेश्चंस को बहुत ही अच्छे से इंजॉय किया और आपने सारे क्वेश्चंस को अपना ट्राई भी मारा होगा। ऐसा किया करो, सबसे पहले क्या किया करो ना, जैसे ही तुम्हारे सामने स्क्रीन पे क्वेश्चन आया करे तुम स्क्रीन को रोक दिया करो और स्क्रीन को रोक करके सबसे पहले तुम खुद ट्राई किया करो। अगर तुमसे वो क्वेश्चन बन जाता है तब तो ठीक है, नहीं तो उसके बाद ही आप सोल्यूशन देखा करो, ठीक है। तो सबसे पहले आप अपना ट्राई मारो। जैसे कि ये क्वेश्चन है आपके सामने, अब सबसे पहले आप क्या करो, वीडियो को पॉज कर दो, यानी कि रोक दो। वीडियो को रोकने के बाद अब क्या करो, अब इस क्वेश्चन को पढ़ो। देखो ये उन्नीस सौ निन्यानवे का क्वेश्चन है, उन्नीस सौ निन्यानवे का क्वेश्चन। देखो क्या करा कि साठ किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलती हुई एक रेलगाड़ी दो किलोमीटर लंबे एक प्लेटफॉर्म को कितने मिनट में पार करेगी? तो भाई कितने मिनट में पार करेगी, समय पूछ रहा है ना, समय पूछ रहा है, तो समय बराबर क्या होता है, समय बराबर दूरी बटे, समय बराबर दूरी बटे चाल होता है। तो दूरी कितना है, दूरी कितना है, दो किलोमीटर लंबा पुल है, दो किलोमीटर लंबा प्लेटफॉर्म है, और चाल कितनी है, साठ किलोमीटर प्रति घंटा। तो मिनट में बताना है, तो ये हम लोग तो ये जो समय निकाल रहे हैं इसमें दूरी देखो, इसमें दूरी किलोमीटर में है और चाल जो है तुम्हारी वो किलोमीटर प्रति घंटा में है, यानी कि एक बटा कितना आ जाएगा, एक बटा तीस आ जाएगा, लेकिन क्या घंटा, एक बटा तीस घंटा। अब एक बटा तीस घंटा को आप क्या करिए, मिनट में बदलने के लिए साठ से गुणा कर दीजिए, तो तीस एक के तीस, तीस दूना साठ, तो कितना आ जाएगा डियर, आ जाएगा आपका दो मिनट। कितना आ जाएगा, दो मिनट। ओके दो मिनट। देखो ये दो वाला ऑप्शन बिल्कुल सही है, दो नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। तो इस तरीके से आपने क्वेश्चन को बहुत ही अच्छे से एंजॉय किया। ये आपका <coughs> सॉरी, ये आपका क्वेश्चन नंबर इलेवन था। क्या था क्वेश्चन नंबर इलेवन? अब आइए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे आ जाते हैं। सीधे ये पूछ रहा था कि साठ किलोमीटर प्रति घंटे की गति को किलोमीटर प्रति मिनट में, वाह क्या बात है, किलोमीटर प्रति मिनट, देखो कैसे किया जाता है, मैं बदलिए, ये देखो कैसे किया जाता है, साठ किलोमीटर प्रति प्रति घंटा का मतलब समझते हैं, प्रति घंटा का मतलब प्रति एक घंटा। इसका मतलब हो गया कि साठ तो किलोमीटर में है, अब आप इस घंटे को भी मिनट में बदल दीजिए, तो जब घंटे को मिनट में बदलिएगा तो कितना आ जाएगा, साठ। अब साठ से साठ काट दीजिएगा तो कितना आ जाएगा, एक आएगा, यानी एक किलोमीटर प्रति मिनट। ओके, एक किलोमीटर प्रति मिनट आंसर आ जाएगा आपका एक किलोमीटर प्रति मिनट। ठीक, हाँ, तो इस तरीके से क्वेश्चन को सॉल्व किया जाएगा। ओके बच्चा पार्टी, चलो अब आ जाइए आज के लास्ट नंबर क्वेश्चन पे। अब आज का जो लास्ट नंबर क्वेश्चन है उसको बहुत ही प्यार से पढ़िए और पढ़ने के बाद आप आंसर दीजिए। ये भी क्वेश्चन जो है वो उन्नीस सौ अट्ठानबे का आया हुआ क्वेश्चन है। देखो क्या कह रहा है, कह रहा है कि 40 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चलती हुई एक रेलगाड़ी दो सही एक बटे दो घंटे में कितनी दूरी तय करेगी। दो सही एक बटे दो घंटे में कितनी दूरी तय करेगी। तो भाई दूरी बराबर क्या होता है, दूरी बराबर होता है चाल गुणे समय। क्या होता है चाल गुणे समय। तो चाल कितना है, चालीस है, समय कितना है, दो सही एक बटे दो का मतलब कितना, पाँच बटे, अरे भाई दो दूना चार एक पाँच बटा दो, तो चालीस गुणे पाँच बटा दो, तो दो से काट दो, बीस और बीस पंचे कितना, सौ, तो सौ किलोमीटर आ जाएगा आपका आंसर। तो सौ किलोमीटर आपका आंसर आ गया। ओके डियर, तो कल वाला जो एपिसोड था डियर, कल वाले एपिसोड में जो मैंने आपसे कहा था कि जो लास्ट वाले क्वेश्चन का जवाब देगा उसका नाम मैं, उसका नाम मैं लूंगा। ओके, तो कल वाले, कल वाले एपिसोड में जो सही जवाब दिया था वो दिया था लकी पटेल फ्रॉम अयोध्या से। ओके, तो अयोध्या से लकी पटेल ने उसका सही जवाब दिया था। तो लकी आपको कांग्रेचुलेशन। ऐसे ही आज का क्वेश्चन, लेकिन आज तो मैंने कोई क्वेश्चन ही नहीं दिया, तो आज हम ये कोशिश करेंगे कि जो बच्चा, जो बच्चा हर एक वीडियो को देख करके उसका सही सही सॉल्यूशन भेजेगा, सॉल्यूशन का मतलब वो पहले वीडियो को देखेगा फिर उसका सॉल्यूशन ए बी सी करके भेजेगा, तो उसका नाम कल वाले एपिसोड में उसका नाम हम लेंगे। ओके बच्चा पार्टी, तो आप जहां कहीं भी हो बिल्कुल ज़बरदस्त ऐसे ही यार लगे रहो, बिल्कुल मचाते रहो, धूम मचाते रहो और सारी की सारी तैयारियां अपनी करते रहो, बिल्कुल अपनी जान लगा के तैयारी करो यार, क्योंकि अब की बार नवोदय पार, इतनी बेहतरीन मेहनत करना है कि रिजल्ट अब की बार हम लोगों का और भी ज़बरदस्त हो, पिछले साल से भी बेहतर रिजल्ट अब की बार हम लोगों का होना चाहिए और आप सारे के सारे बच्चे जो नवोदय की तैयारी कर रहे हो वो नवोदय में पहुंच जाएं, इस तरीके से आप मेहनत करिए। ओके बच्चा पार्टी, तो बिल्कुल चलिए आप जहाँ कहीं भी बिल्कुल स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, व्यस्त रहिए और ऐसे ही पढ़ाई करते रहिए। मिलते हैं नए एपिसोड में कुछ नए क्वेश्चन के साथ और कुछ नए कॉन्सेप्ट के साथ। तब तक के लिए okay, tata, bye bye, love you all, take care, bye bye, जय हिंद।